आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्यारे छात्रों, हमारा प्रश्न है कि मान ज्ञात कीजिए। साइन ब्रैकेट के अंदर कॉट इनवर्स चार बटे तीन प्लस साइन ब्रैकेट के अंदर सेक इनवर्स सत्रह बटे पंद्रह, ठीक है। तो आइए हम इस प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न में हमें दिया है साइन ब्रैकेट के अंदर कॉट इनवर्स चार बटे तीन, ठीक है, प्लस साइन ब्रैकेट के अंदर सेक इनवर्स सत्रह बटे पंद्रह, ब्रैकेट बंद, ठीक है। इसे तो हमने माना P, ये माना P और इसे माना Q, ठीक है। तो इस प्रकार ये हो गया P plus Q, इसे कह दिया हमने समीकरण एक, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हम P सॉल्व करेंगे। P क्या है हमारा, साइन ब्रैकेट के अंदर कॉट इनवर्स चार बटे तीन, ठीक है। अब देखिए कॉट इनवर्स चार बटे तीन को हमने थीटा मान लिया, कॉट इनवर्स चार बटे तीन बराबर है थीटा के माना। तो यहाँ से कॉट थीटा बराबर क्या आ गया, चार बटे तीन, ठीक है। अब देखिए हम एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं जिसका नाम हम दे देते हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। देखिए कोण जेड को हमने थीटा मान लिया, वाई हमारा नब्बे डिग्री का कोण है। तो देखिए यहाँ पर कोट थीटा क्या होता है, आधार बटे लंब। तो देखिए ये हमारा आधार है, आधार हो गया यहाँ से चार, ठीक है, और लंब हमारा यहाँ से कितना हो गया तीन, ठीक है। तो यहाँ से आप साइन थीटा का मान निकाल सकते हैं। तो देखिए साइन थीटा क्या होता है, लंब भाग में कर्ण, ठीक है। और यहाँ पर लंब क्या है, यहाँ पर लंब है एक्स वाई, ठीक है, और कर्ण क्या है एक्स जेड। तो एक्स जेड का मान हमें चाहिए, तो पाइथागोरस प्रमेय से आप एक्स जेड का मान निकाल सकते हैं। पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग बराबर है आधार, आधार का वर्ग, आधार क्या है हमारा वाई जेड, वाई जेड का वर्ग, आधार, आधार है हमारा वाई जेड का वर्ग प्लस लंब का वर्ग एक्स वाई की घात दो, ठीक है। अब देखिए एक्स जेड की घात दो, वाई जेड यहाँ पर क्या है चार, चार की घात दो, एक्स वाई क्या है हमारा, एक्स वाई है तीन, तो तीन की घात दो, या एक्स जेड बराबर आ गया यहाँ से सोलह और नौ पच्चीस, और पच्चीस का वर्ग पाँच, ठीक है।
तो इस प्रकार हमारा यहाँ से साइन थीटा आ गया। देखिए एक्स वाई कितना था हमारा? तीन तीन बटे पाँच, या थीटा बराबर आ गया यहाँ से साइन इनवर्स तीन बटे पाँच, ठीक है। अब देखिए क्योंकि हमने इसे थीटा माना था कोट इनवर्स चार बटे तीन को, तो इसे हम लिख सकते हैं साइन थीटा। तो यहाँ पर थीटा का मान रखने पर तो p बराबर साइन ब्रैकेट के अंदर आ गया साइन इनवर्स तीन बटे पाँच, ठीक है। अब क्योंकि आप जानते हैं साइन ब्रैकेट के अंदर साइन इनवर्स x बराबर होता है x, ठीक है, या इस प्रकार यहाँ से आ गया p बराबर तीन बटे पाँच, ठीक है। अब हम q को सॉल्व करेंगे। Q क्या है हमारा? Q हमारा है साइन सेक इनवर्स सत्रह बटे पंद्रह, साइन सेक इनवर्स सत्रह बटे पंद्रह, ठीक है। सेक इनवर्स सत्रह बटे पंद्रह को अल्फा मान लिया, माना सेक इनवर्स सत्रह बटे पंद्रह बराबर है अल्फा के, ठीक है, या ये आ गया साइन अल्फा, ठीक है। तो अब देखिए हमने एक समकोण त्रिभुज बना लिया। देखिए हमें यहाँ से सेक अल्फा का मान पता चल गया सत्रह बटे पंद्रह, और ये हो गया हमारा अल्फा, ये ए बी सी त्रिभुज का नाम, ठीक है, और कोण भी इसमें समकोण है। तो इसमें हम सबसे पहले साइन अल्फा का मान ज्ञात साइन अल्फा क्या होता है? साइन अल्फा होता है लंब, लंब क्या है? ए बी, और भाग में कर्ण, कर्ण क्या है? ए। अब सेक अल्फा क्या होता है? सेक अल्फा होता है कर्ण बटे आधार। तो यहाँ से हमें कर्ण मिल गया, कर्ण हमारा आ गया सत्रह, अर्थात ए सी सत्रह आ गया और आधार आ गया पंद्रह, ठीक है। तो हम पाइथागोरस प्रमेय से ए बी निकाल लेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से, तो पाइथागोरस प्रमेय से देखिए ए सी का वर्ग कर्ण का वर्ग बराबर है लंब का वर्ग ए बी का वर्ग प्लस बी सी के वर्ग। अब देखिए हमारा ए सी क्या है? ए सी हमारा सत्रह की घात दो, ए बी हमें निकालना है और बी सी हमारा है पंद्रह का वर्ग, ठीक है। सत्रह का वर्ग क्या हो गया? दो सौ नवासी, ठीक है, सत्रह का वर्ग हो गया दो सौ नवासी। अब देखिए ए बी हमें निकालना है, पंद्रह का वर्ग हो गया दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो दो सौ नवासी माइनस के दो सौ पच्चीस बराबर ए बी की घात दो, या यहाँ से हमें क्या मिला, दो सौ नवासी में से दो सौ पच्चीस गए तो बचे चौंसठ ए बी की घात दो, या ए बी बराबर क्या आ गया आठ, ठीक है।
तो इस प्रकार हमारा साइन अल्फ़ा क्या आ गया, साइन अल्फ़ा आ गया, ए बी आ गया आठ, ए सी आ गया सत्रह, ठीक है। तो यहाँ से हम अल्फ़ा निकाल सकते हैं, अल्फ़ा आ गया हमारा साइन इनवर्स आठ बटे सत्रह, ठीक है। अब देखिए क्यू बराबर क्या आ गया था हमारा साइन अल्फ़ा, ठीक है, क्यू बराबर साइन अल्फ़ा और अल्फ़ा क्या आ गया, क्यू बराबर साइन अल्फ़ा आ गया साइन इनवर्स आठ बटे सत्रह, ठीक है। या यहाँ से आपका आ गया क्यू बराबर आठ बटे सत्रह, क्योंकि आप जानते हैं अभी हमने आपको बताया था साइन साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है एक्स, ठीक है। अब देखिए हमारा प्रश्न क्या था, पी प्लस क्यू, तो पी प्लस क्यू, पी कितना आया था हमारा, देखिए पी आया था तीन बटे पाँच, ठीक है, पी आया था तीन बटे पाँच, ये आ गया आठ बटे सत्रह, एलसीएम ले लिया सत्रह पंजे पिचासी और सत्रह तिया सत्रह तिया इक्यावन और आठ पंजे चालीस, या यहाँ से आ गया इक्यानवे बटे पिचासी, और यही आपके इस प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।